हेलो Kaushik kitchen में मैं आज आपको रस भरी भरवा Mawa kachori बनाना सिखाऊँगी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करें। मिठाई बनाना शुरू करते हैं। Mawa kachori बनाने के लिए हम सबसे पहले कढ़ाई के अंदर दो चम्मच घी डाल लेंगे और गर्म घी हो जाने के बाद हम इसके अंदर 100 ग्राम Mawa डाल लेंगे। इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। सौंफ, इलायची और काली मिर्च को अच्छी तरह से कूटकर इसके अंदर डाल देंगे। अब हम इसके अंदर दो चम्मच पिसी चीनी भी डाल लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हमारी फिलिंग तैयार है। अब हम एक पैन के अंदर एक कटोरी चीनी डाल देंगे। अब हम इसके अंदर एक गिलास पानी भी डाल देंगे। अब हम इसके अंदर थोड़ा लाल कलर भी डाल लेंगे। अब हम इसे हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक गरम कर लेंगे। अब हम एक प्लेट के अंदर चार कटोरी मैदा ले लेंगे। अब हम इसके अंदर आधी कटोरी घी डाल देंगे। आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। घी डालने के बाद हमारा मोयन कुछ इस तरीके का हो गया है। अब हम इस मोयन के अंदर तीन से चार चम्मच पानी डालकर अच्छी तरह से मांड लेंगे। मंड जाने के बाद हमारा आटा कुछ इस तरीके का हो जाएगा। अब हम अपने आटे की लोई लेकर कुछ इस तरीके से हाथ से ही लोई बना लेंगे। अब हम इसके अंदर कुछ इस तरीके से फिलिंग भर लेंगे। अब हम इसे कुछ इस तरीके से दबा लेंगे और हमारी Kachori तैयार हो जाएगी। अब हम इन अपनी कचौड़ियों को धीमी आंच पर नौ से दस मिनट के लिए सेक लेंगे। नौ से दस मिनट के बाद हमारी Mawa kachori तैयार हो जाएंगी। अब हम इन्हें इस चाशनी के अंदर अच्छी तरह से डुबो लेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करें।